महुदय सर्कार को समाजवादी देश के अंदर न्याय दिलाने की जो पद्दती है उसका गहराई से अध्यन करना चाहिए और हिंदुस्तान की परिस्थिती में उसको किस धंग से लागू किया जाए इस पर विचार करना चाहिए अगर समाजवादी देशों की पद्दती सचमुच में गरीगों को न्याय दिलाने में समर्ध होती है अगर उससे सचमुच में गरीगों को सस्तान्याय मिल जाता है तो मैं समझता हूँ कि उस पद्दती को लागू करने की दिशा में गमिर्ता से विचार करना चाहिए सस्तान्याय मैं समझता हूँ कि सहज भूशना करने से नहीं होगा गरीबों के बारे में तो आजकर बातें करना मंत्र जपने के समान हो गया है शायद ही कोई व्यक्ती हो जो अमीरों की तरफ़्ी चाहता हो जो हिंदुस्तान में कुंजिवाद का समर्थक हो वह आदमी जब इन गरीबों का नाम लेकर उनकी सहायता की बात चलाता है तो मुझे बड़ी ही उनकी नियत पर गहरा संदेव होता है इसलिए मैं चाहता हूँ कि जब हिंदुस्तान के सम्विधान में समाजवाद का लक्षय रखा गया है उसकी प्रस्ताबना में समाजवादी उदेश्य है तो महज प्रस्ताबना तक ही वह सीमित नहीं रहना चाहिए मित्रा जी ने कहा कि दूसरी ओर बहुत से सेक्षन ऐसे हैं जहां सस्ता न्याय देने की दिशा में सम्विधान में कुछ संशोदन किया गया है नीकी निर्देशक तत्वों में इस तरह की बात कही गई है कि हमें सस्ता न्याय देना चाहिए तो ऐसी अवस्ता में जग सम्विधान में इस तरह की बाते हैं तो अब सम्विधान थो हमारे देश का गुनियादी कानून है उस कानून से दूसरे कानून बद्दे हैं ऐसी अवस्था में दूसरे कानूनों का बनाना ताकि गरीबों को सस्ता न्याय मिल सके इस संबंध में जरूरी है मैं एक बात और कहकर अपनी बात समाप्त करूँगा और वह यह की CRPC में सरकार ने एक प्रावधान किया था कि मामला जो फाइल होगा ठाने के अंदर और अनुसंधान जो ठाने के अंदर होगा उसमें गाव से जो लोग चाहेंगे गवाही देने के लिए उनको यात्रा भत्ता दिया जाएगा यह CRPC का संशोधन था और मुझे इस मरण है 1972 या 1974 में हुआ था और इस तरह का प्रावधान वहां किया गया था मैं समझता हूँ कि गरीब जो मामला पाई करता है उसे नयाय नहीं मिलता है क्योंकि वह आनी जाने को वहन करने में ऐसमर्थ हो जाता है मैं सरकार से जानना चाहता हूँ किसी RPC में जो इस प्रकार का प्रावधान किया गया है क्या सरकार ने उसके लिए कोई उचित प्रावधान किया है ताकि लोग अगर ठाने में जाएं अनुसंधान के लिए ठाने में गवाही देने के लिए जाएं तो उनको इस तरह की सुभिधा मिल सके इस तरह की क्या सरकार ने कोई व्यवस्था की है महुदय मैं आपके प्रती बहुत आभारी हूँ कि आपने बोलने का समय दिया यह प्रस्ताव गरीबों से संबंधित है कानून मंत्री जी भी यहां बैठे हुए है मैं कानून मंत्री जी को धन्यवाद देता हूँ कि गरीबों को कानूनी सहायता देने का उन्होंने प्रावधान किया महुदय हमारा उद्देश्य यही है कि गरीब हमारी योजनाओं से लाभानवित हो इसी लिए हमने जो निर्देश राज्यसरकारों को दिये हैं उसमें हमने यही रखा है कि अधिक लोग इससे लाभानवित हो सकें इसी तरह हमारी N.R.E.P. की जो इसकीम है उसमें भी अधिक से अधिक लोग लाभानवित हो सकें यह हमारा प्रयास है और भी कई तरहे के कारिक्रम हम चला रहे हैं मैंने शुरू में कहा कि ये कारिक्रम हमने शुरू किये हैं हमारा कभी दावा नहीं रहा कि हमने सारी समस्याओं का समाधान कर दिया है लेकिन हमने प्रयास जरूर शुरू किया है हम कर भी रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि अगर आप का भी सहयोग पूरी तरह से हमें मिले तो इन समस्याओं का समाधान करने में बहुत हग तक हम आगे बढ़ सकते हैं आपने रेडियो की चर्चा की रेडियो से इसका प्रसारण करते हैं उन्होंने एक पैमाना बनाया हुआ है पांच डिगरी से नीचे जब मरकरी गिरता है तो उसके बाद वे कहते हैं कि शीत लहर चलेगी छे डिगरी से नीचे तक का अभी तक का उनका अनुमान है मैंने मौसम विभाग के लोगों को बतलाया था और उनसे मैंने यह सवाल किया था यद्यपी आप मेरी राय से सहमत होंगे कि इसमें ऐसे ही लोग मरते होंगे जिनके पास की घर नहीं होता वे बेचारे कहीं फुटपात पर सोते हैं विकारी हैं वे रेडियो कहां से सुनने वाले हैं लेकिन फिर भी मौसम विभाग से पूछा कि उनको चेतावनी देनी चाहिए तो उन्होंने कहा कि जब 6 डिग्री से नीचे मरकरी आता है तब उसको हम शीत लहर मानते हैं और उसको पूरी तरह से एक चेतावनी के रूप में प्रसारिव करते हैं इस प्रकार की मौसम संबंधी सूचनाएं रोज ही रेडियो से प्रसारित होती रहती हैं लेकिन अभी उनके माप दंड के अनुसार शीत लहर नहीं आई है थोड़ी सी ठंड में भी कोई आदमी मर सकता है शीत लहर ने भी हो लेकिन अगर किसी के पास कपड़ा ने हो तो थोड़ी सी ठंड में भी वह मर सकता है अभी मैं शीत लहर का जो माप दंड उन्होंने रखा है वह बता रहा था हो सकता है कि उसको रिवाइज करने की जरूरत हो मैंने आपका यह सुचाव नोट कर लिया है बाकी जो अन्य बाते हैं उन से मैं इनकार नहीं करता हम और आप अभी सभी जानते हैं कि इसके पीछे सबसे बड़ा कारण गरीबी ही है लेकिन आप इसका कोई राजनितिक लाब उठाने का प्रयत्न नहीं करें रेन बसेरा और आयोग नियुक्त करने के बारे में भी मैंने पूछा था आयोग बहाल करने से कोई फाइदा नहीं होगा बल्कि उस पर जो फर्चा आएगा उससे गरीबों में कंबल बाटना अच्छा रहेगा अंग्रेजों के जमाने में ज्यादा फैमिन कोटा था उसको रिवाइस किया गया है लेकिन शीत लहर का जो पैमाना अंग्रेजों के जमाने में चल रहा था वही आज भी चल रहा है इसी लिए उचित नहीं है